साउध कश्मीर में पहला ये ग्रिवांस रिड्रेसल की पहला मिटिंग है तो आपने भी देखा काफी बहुत सारे लोग आए थे इसमें सरीक होने और अपना प्रोब्लेम्स को सुनाने और उसकी रिड्रेसल सीख करने के लिए जब हम डिस्ट्रिक्ट से बाहर गए हैं मेरे खाल में ये दूसरा मेरा स्टेप है या दूसरा एपिसोड है जहां पर पहले सरे नगर जमू में हम करते थे तो ये दूसरा स्टेप है तो इसमें लोग तो आते ही हैं आपने तो देखा उसमें और मसाहिल जो है बड़े तरह तरह की है, वेराइटीज है, चिटिंग की है, घर में डोमिस्टिक वाइलेंस की भी है, जवीन को लेकर वो भी है तो बड़े वाइट रेंज की प्रोब्लेम्स है, उसमें कई सारे प्रोब्लेम्स खाली पुलीस को नहीं बिलंग करता है, जैसे मैंने कहीं और भी, किसी और जगर में भी बताया था कि यह सब ऐसे पीचिदे मसले हैं जहां पर पार्ट्ली वो फुलीस और परपूली क्रिबनल हैं और पराट्ली सिविल है तो उसको उसके बीच में भी लोगों के लिए तो क्राइम और सिविल अलग अलग नहीं है, उनके लिए तो एक मसाइल है तो उसको मद्दे नजर रखिक किस तरीके से उनकी मदद करें क्योंकि उनको तो ये तो नहीं है कि सद्किन सब्सक्राइब गर जी अब आपने इस से हटके जैसे वह कहा था कि एक और सवाल अलग से हम अड्रेस करेंगे नहीं ठीक है इसमें सेकुरूटी कंट्रोल में है और आपने जैसे देखा कि हम सबसे बड़ा सेकुरूटी की सबसे बड़ा फीचर जो है वो एक लॉएंड ओर्डर की और एक सड़क के उपर दुकानों में, स्कुलों में, बिजनेसेस में एक ओर्डर उसको लेकर जो चैलेंज है वो हम समझते हैं कि उस पर हमने अच्छी तरीके से काबू पाया है अब दो-चार टेररिस्ट्स बाहर से आकर ये एक नया चैलेंज हमारे लिए जरूर बना है कि पार से लोग इन्फिल्ट्रेट करके चोरी चिपे आके यहां पर कुछ चंद लोगों के साथ मिलकर एक माहौल खराब करने की जो कोशिश करते हैं वो एक चैलेंज जरूर है पर हम इसको एक अलग नजरिया से देखते हैं हम यह देखते हैं कि हमारी अपनी लड़के जो है इन में सामिल नहीं है या कम है चंद लोग उनके साथ हो सकते हैं पर बड़ी आवाम उनके साथ नहीं है उसको हम माइंड में रखते हम कहते हैं कि हमारा सेकुरूर्ट के ऊपर कंट्रोल है देखो ना एक हिसाब से आपने में जवाब दिया आपको वो पहला वाला जवाब इस सवाल के लिए भी एक हिसाब से लगू होता है मैंने यह कहा कि यह प्रोब्लेम का जड़ और ओरिजिन बिल्कुल तकरिबन 90 परसेंट बाहर है बाहर बंदा हमारा बंदा नहीं है कश्मीर या जम कश्मीर का नहीं है बाहर का बंदा है पाकिस्थानी है और वो वहाँ से आता है इन्फिल्ट्रेट करके या किसी तरीके से गड़े के नीचे से खोद के टनल से आता है और आके यहां पे जब हमसे लड़ता है तो वो एक अलग चैलेंज है अब उनकी तादाद कम है पर वो एक अब क्रास बोडर इस तरीके से करना वो चैलेंज है राज़री पुछ में भी है उचछ तक यहां पे भी है हम इस पे काबो इसलिए पाने के लिए सक्षम होंगे क्यो लाम ही उनको पाने काथिए आपाएनऑ कोषा गुए अधरी आपाद क्योंदी के लागे कांद सावड़ trash है भावे है बूब आपणो भालताै कि यहां अधर दाक्म है व्हार्मांदी को अनकी सा थर्फ़ार में आपाद भी है है